ईंटें को आप देख सकते हो, रेत से इसकी जुड़ाई हुई है और इस पे आधुनिक समय का प्लास्टर कर दिया गया है, है ना। तो ये मत सोचिए जो आपको नवीन मकान देखने को मिल रहे हैं नए हैं। इन दीवारों के पीछे कहीं ना कहीं वो पुराने भवन है, वो पुराने आर्किटेक्चर है जो आज से बहुत ही ज़्यादा। आगे चलते हैं, ये भवन आप देखिए कितना ज़्यादा प्राचीन लग रहा है दोस्तों, आप देख सकते हैं, आप कमेंट करके बता सकते हैं। और इनके साइड में जो दीवारें बनी हुई कितनी ज़्यादा प्राचीन।
दोस्तों मैं अंदर चलता हूँ और इसकी दीवारों को दिखाता हूँ कि किस तरीके से ये बनी हुई है ना। जैसे हम थोड़ा सा अंदर आते हैं तो इसके आर्किटेक्चर को देखिए। ये
ये बनी है, ये जर्मनी की टाइल्स हैं, यहाँ की नहीं, जापान की।
जापान की हैं।
हाँ, फ्लावर टैक्स लगी है इसमें और ये जापान की चीज़ें हैं भैया यहाँ।
हम्म।
जय श्री राम दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आप मुझे पहचान ही गए होंगे। जी हाँ दोस्तों, मैं Ankit Sahu अयोध्या से आप लोग का स्वागत करता हूं फिर से एक नए वीडियो में। ये वीडियो अयोध्या का प्राचीन सेकंड पार्ट है, क्योंकि फर्स्ट पार्ट मैंने लक्ष्मण किला तक ही शूट किया था क्योंकि समय का अभाव था। तो चलिए आज की वीडियो में आपको पूरी अयोध्या दिखाते हैं जो प्राचीन अयोध्या है। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगेगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करने का भी प्रयास करिएगा। चलिए बिना टाइम लॉस किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये पूरा प्रांगण आपको देखने को मिलता है श्री लक्ष्मण किला का, और इसका जो है हमारे प्राचीन अयोध्या से बहुत ही गहरा संबंध है। जैसा कि अंदर आपने देखा श्री राम भगवान विग्रह स्वरूप में अंदर लक्ष्मण जी और सीता जी के साथ विराजमान हैं। ये बहुत ही सुंदर मंदिर है, आप यहाँ आए तो दर्शन करने के लिए ज़रूर आएँ। तो दोस्तों इस प्रकार से हम आ गए हैं पाप मोचन घाट पर और यहाँ से हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं हमारे अयोध्या का जो प्राचीन इतिहास है वो बहुत ही ज़्यादा प्राचीन है और इस क्रम में यहाँ पर जितने भी भवन हैं वो भी बहुत ज़्यादा प्राचीन है। तो मेरे साइड दोनों साइड आप देख पा रहे हो जो भवन आपको देखने को मिल रहे हैं ये लगभग सौ या डेढ़ सौ वर्ष ऐसे ऐसे भवन हैं जो सौ डेढ़ सौ वर्ष पुराने हैं। तो इस क्रम में मैं पाप मोचन घाट से होते हुए आपको पूरी अयोध्या का ट्रैवल कराने वाला हूं और आपको दिखाने वाला हूं जो भी प्राचीन यहां पर चीज़ें हैं वो आज भी किस तरीके से विद्यमान हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। पाप मोचन घाट से जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर जो भवन आपको देखने को मिल रहे हैं ये देखिए किस तरीके से बने हुए हैं, जैसे बहुत ही पुराने हैं और पुराने हैं भी, लगभग सौ या डेढ़ सौ वर्ष पुराने हैं। और अंदर आप देख पाएंगे भगवान रामचंद्र और माँ सीता विराजमान हैं। तो ऐसे ही जैसे जितना आगे हम चलते जाएंगे उतने ही प्राचीन चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। इसमें देखेंगे तो बहुत पुरानी मंदिर आपको देखने को मिलेगी आगे। और आगे चलते हैं, आगे और भी चीज़ें हम आपको दिखाते हैं। दोस्तों जो आपको सामने मंदिर देखने को मिल रहा है ये है पायर मंदिर और इसका जीर्णोद्धार जो है मार्शल जैकरेन ने कराया था और इससे प्राचीन ये मंदिर है। लगभग उन्नीस सौ चौहत्तर को इसको जो है जीर्णोद्धार कराया गया था। और मैं अंदर आपको चल के दिखाता हूँ, ये मंदिर बंद है बट इनकी दीवारों को आपको दिखाता हूँ कि कितना ज़्यादा प्राचीन हो सकता है। ये आप देख सकते हैं किस तरीके से इसका आर्किटेक्चर है और इस साइड भी आपको देखने को मिलेगा। तो बहुत ही ज़्यादा प्राचीन है और इसके बाहर बाहरी आर्किटेक्चर को मैं आपको दिखाना चाहूँगा।
बाहर इस भवन पे आप देखोगे दोनों साइड सिंह बने हुए हैं, इस साइड भी इस साइड, और सबसे ऊपर क्लॉक बना हुआ है, घड़ी, और उसके नीचे श्री गणेश भगवान विराजमान है। और इसके दीवारों पर जो है भगवान रामचंद्र के धनुष की आकृति को उकेरा गया है। दोस्तों मैं अंदर चलता हूँ और इसकी दीवारों को दिखाता हूँ कि किस तरीके से ये बनी हुई है ना। जैसे हम थोड़ा सा अंदर आते हैं तो इसके आर्किटेक्चर को देखिए, ये किस तरीके के ईंटें हैं जो यहाँ पर लगे हुए हैं। और ये बहुत ही विशाल भवन है, पायर मंदिर है। और इनकी खिड़कियों को भी देख सकते हैं कितना ज़्यादा प्राचीनतम है, जो इस बात की गवाह है कि हमारे अयोध्या में आज भी बहुत ही प्राचीन जो भवन है वो आज भी विद्यमान है, जिसका दर्शन करने के लिए लोगों को आना चाहिए। तो कुछ इतनी पतली गली है और इसके बीच में मैं चल रहा हूँ और आपको व्यू दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। और ये मंदिर देखिए कितना ज़्यादा लंबा है, अभी मैं चले जा रहा हूँ, लेकिन इस मंदिर का सेकंड छोर जो है वो अभी तक नहीं आया हुआ है। चलिए इस साइड चलते हैं और जो भी प्राचीन मंदिरें हैं इस साइड चलते हैं, जितने भी प्राचीन मंदिर हैं उनको भी आपको दिखाते हैं। और ये सामने एक मंदिर मुझे देखने को मिलती है जो कि बहुत ही ज़्यादा पुरानी है। वर्तमान इस की स्थिति इसकी जो है बहुत ही ज़्यादा जर्जर है। तो फ्रंट से मैं इसको आपको दिखाना चाहूँगा और आप गेस करके बताइएगा कि ये कितना पुराना हो सकता है, ठीक है। और फ्रंट से इस मंदिर का व्यू आप देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। और एक दो तीन चार फ्लोर का ये मंदिर है और अंदर माता जी विद्यमान है, है ना। और बहुत ही पुराना मंदिर है, आप गेस करके बता सकते हैं कि ये कितना पुराना हो सकता है।
ये बनी है, ये जर्मनी की टाइल्सें हैं, यहाँ की नहीं, जापान की।
जापान की हैं।
हाँ, फ्लावर टाइल्सें लगी हैं इसमें और ये जापान की चीज़ें हैं भैया यहाँ।
हम्म हम्म। अच्छा, यानी कि इस मंदिर में जितनी भी टाइल्स इत्यादि सब लगे हैं सारे के सारे सारे के सारे जापान से आए हुए हैं।
ये सब जापान के। हाँ, एक कोई हरदत्त सिंह सवाई थे, उन्होंने इसको बनवाया था, लेकिन वो कब हुए ये तो नहीं जानते।
अच्छा, इसकी जानकारी आपको नहीं है।
दोस्तों इस कड़ी में हम लोग आ चुके हैं स्वर्ग द्वार पर और यहाँ पर स्थित एक भवन है जिसके आर्किटेक्चर को आप देख सकते हैं और गेस कर सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये जो ईंट आपको देखने को मिल रहा है ये एकदम मिट्टी में परिवर्तित हो चुका है, बट जो है बहुत ज़्यादा सॉलिड है ना। और आप गेस कर सकते हो जब नई नई ये भवन बना होगा तो कितना ज़्यादा मजबूत रहा होगा, क्योंकि प्रेजेंट टाइम पर इतना ज़्यादा मजबूत है। और मैं आपको साइड साइड से दिखाता हूँ, इसके बीच से आप देख पाओगे ये एक पीपल का पेड़ निकला हुआ है, ये भी बहुत ज़्यादा पुराना है, क्योंकि पीपल के पेड़ अक्सर बहुत ही ज़्यादा प्राचीन होते हैं, लगभग सौ दो सौ तीन सौ चार सौ वर्ष पुराने होते हैं।
और इस साइड से पूरा ये भवन आप देख सकते हो किस तरीके से आपको देखने को मिलता है, बहुत ज़्यादा प्राचीन है। और इसी तरीके से हमारे वीडियो में बने रहिए और चलते हैं और आपको अच्छे अच्छे व्यू दिखाते हैं जो हमारे प्राचीन अयोध्या से जुड़ी हुई। एक तरफ ये आधुनिक अयोध्या आपको देखने को मिल रही है, इसकी दीवारें, और एक तरफ आप देख रहे हो प्राचीन अयोध्या की दीवारें देखने को मिल रही है।
दोस्तों
दोनों में कितना ज़्यादा फर्क है आप गेस कर सकते हैं।
और ये दीवारें आप देख सकते हो ये कितनी ज़्यादा पुरानी है, क्योंकि इसके ईंटें को आप देख सकते हो रेत से इसकी जुड़ाई हुई है और इस पर आधुनिक समय का प्लास्टर कर दिया गया है, है ना। तो ये मत सोचिए जो आपको नवीन मकान देखने को मिल रहे हैं नए हैं। इन दीवारों के पीछे कहीं ना कहीं वो पुराने भवन है, वो पुराने आर्किटेक्चर है जो आज से बहुत ही ज़्यादा प्राचीन है ना। चलिए ब्लॉग में बने रहिए और आपको दिखाते हैं और पुरानी चीज़ें।
तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ स्वर्ग द्वार मोहल्ला और यहाँ पर एक भवन मुझे देखने को मिलता है
जो कि बिल्कुल रेत से बना हुआ है। और ये रोड जो है जाता है नागेश्वरनाथ मंदिर, है ना। तो इन गलियों को आप देख सकते हो और इसके साइड में जो मकान बने हैं वो कितने ज़्यादा प्राचीन हैं, आप गेस कर सकते हो। कमेंट में ये ज़रूर बताओ कि ये वीडियो आप कहाँ से देख रहे हो, क्योंकि मैं भी जानना चाहता हूँ कि हमारी अयोध्या की वीडियो लोग कहाँ कहाँ से देखते हैं ना। ये सब देखने के बाद बड़ी प्रसन्नता होती है कि राम भक्त पूरे विश्व में फैले हुए हैं और हमारे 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 जो कल्चर है सनातन धर्म उसका प्रचार प्रसार कर रहे हैं, उसके लिए बहुत ही ज़्यादा उत्साहित है। जैसे थोड़ा आगे चलती हूँ, ये भवन आप देखिए कितना ज़्यादा प्राचीन लग रहा है दोस्तों, आप देख सकते हैं, आप कमेंट करके बता सकते हैं। और इनके साइड में जो दीवारें बनी हैं कितनी ज़्यादा प्राचीन है, आप कमेंट करके ज़रूर बताओ दोस्तों, है ना। और ये अयोध्या है जो प्राचीन है, जो लोगों से ओझल है, लोग यहाँ पर आते नहीं हैं, लोगों को आना चाहिए और ये प्राचीन अयोध्या देखना चाहिए। अब तो लोग यहाँ पर अपना घर बना चुके हैं। और ये देखिए ये दरवाज़ा किस प्रकार से कितना प्राचीन आपको देखने को मिलता है, इसको आप देख सकते हैं।
तो दोस्तों इसके चौखट को आप देख सकते हो कि इस पे किस तरीके से डिजाइन को उकेरा गया है और कितना ज़्यादा अलौकिक दृश्य है, आप देख सकते हैं, आपको देखने को मिलेगा।
लगभग बहुत ही वर्ष पुराना है, अंदर बहुत ज़्यादा अंधेरा है, आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा अंधेरा, आप कुछ देख नहीं सकते हैं, बट बहुत ज़्यादा प्राचीन है। और बाहर का व्यू आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा।
तो दोस्तों ये सामने जो मंदिर आप देख पा रहे हो ये नागेश्वर नाथ हैं जो कि राम की पैड़ी में स्थित हैं। और इस साइड हम चलते हैं और आपको प्राचीन अयोध्या और यहाँ पर स्थित है काले राम मंदिर, उसको भी मैं आपको दिखाता हूँ। और इस रोड के दोनों साइड जो आपको मंदिर देखने को मिल रहे हैं या घर देखने को मिल रहे हैं ये बहुत ही पुराने हैं। इस पर प्लास्टर, आधुनिक युग के प्लास्टर चढ़ चुके हैं, इसलिए जो दीवारें हैं वो आपको दिखाई नहीं दे रही हैं। प्रेजेंट टाइम पर मैं पहुंच चुका हूं श्री काले राम मंदिर और अंदर चल करके आपको हम दर्शन कराते हैं प्रभु जी का। बने रहिए कंटिन्यू इस ब्लॉग में।